हेलो दोस्तों, मैं अंकित मान और मैं एक डीजे और प्रोड्यूसर हूँ। Logic Pro X की कंप्लीट बिगनर कोर्स की सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के इस टॉपिक में हम ऑडियो recording करना सीखेंगे। हम ऑडियो फाइल्स लाइव रिकॉर्ड करेंगे। तो मैं आपको पहले बता दूं कि हमने कुछ अपनी पिछली वीडियोस में देखा कि हमने अपनी मिडी फाइल्स को कैसे रिकॉर्ड किया। तो अगर वो आपने मेरी अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो उनको जाके देख लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा हम मिडी फाइल्स को कैसे रिकॉर्ड करते हैं। मीन मेरे हिसाब से अगर आप मेरे लॉजिक पे काम कर रहे हैं तो आपको ऑडियो और मिडी फाइल्स सब कुछ रिकॉर्ड करना आना चाहिए। तो ऑडियो फाइल्स मिडी फाइल्स के लिए आप मेरी वो वीडियोस देख लीजिए। और अभी हम ऑडियो recording करेंगे, लाइव ऑडियो recording करेंगे, तो उनके लिए उसके लिए पहले हमें थोड़ा सेटअप करना पड़ेगा। तो हम वो सेटअप करते हैं, उसके बाद मैं आपको फाइल रिकॉर्ड करके बताऊंगा। तो पहले देखते हैं हम, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे एक मैंने इसको गिटार और बेस को भी चूज़ किया हुआ था, इसको मैंने क्रिएट कर लिया है। जैसे आप देख रहे हैं, मैं इसको एक को डिलीट कर देता हूँ कि हमने, मैं इस पर आपको बताना था कैसे हमने क्रिएट करते हैं इस वाले ट्रैक को। बेसिकली मैंने गिटार के लिए किया है, एक्सटर्नल हम गिटार लगाते हैं अपने इंटरफेस में, उसके लिए। इसका भी, भी कुछ 80 है। आप यहाँ पर देख रहे हैं इसका नाम यूनाइटेड ट्रैक, मतलब अभी मैंने इसके अनटाइटल्ड ट्रैक, सॉरी, तो अभी हमने इसका नाम नहीं लिया रखा है, तो इसका सबसे पहले हम सेव कर लेते हैं, जिससे आपका क्या होगा, जो हम फाइल्स रिकॉर्ड करते हैं जैसे इसके अंदर, तो वो फाइल्स आपकी जो हम रिकॉर्ड करेंगे उस फोल्डर के अंदर ही जाएंगी सारी। बाकी बिना सेव किए फाइल इधर उधर हो जाती हैं तो हमको प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले इसको हम सेव कर लेंगे, फाइल्स पे जाएंगे, सेव एज, मैं इसका नाम रख लेता हूँ मेरा नाम अंकित है, इसलिए मैं अंकित recording रख ले रहा हूँ। आप कुछ और रख सकते हैं जो आपको ठीक लगे। और आप देखेंगे हमारी फाइल कहाँ जा रही है, लॉजिक के अंदर यहाँ पहुँच जाएगी हमारी फाइल। ये इसे मैं फ़िलहाल क्या करूँगा, ये म्यूज़िक के अंदर लॉजिक, फिर उसके अंदर फाइल आपकी, बट मैं क्या करता हूँ उसको डेस्कटॉप पर डाल देता हूँ, जिससे मैं देखने में ईजी हो जाएगा। सेव कर देता हूँ।
तो आप देखेंगे हमारा नाम आ गया है। अब हम जो भी ऑडियो फाइल वगैरह सब रिकॉर्ड करेंगे हमारी, वो सब इसके अंदर ही सेव होती जाएंगी, तो हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बाद में अपनी फाइल्स को मेन सर्च करने में। तो सबसे पहले हमें क्या याद रखना है, अगर हम मेन मान लीजिए अपनी फाइल्स को रिकॉर्ड करना है हमें यहाँ पे ऑडियो ऑडियो फाइल को कोई भी, तो उसके लिए हमें सेटिंग करनी पड़ेगी। हमें तीन चीज़ों का हमेशा याद रखना है उसके लिए। पहले एक तो हमारा फाइल टाइप, सैम्पल रेट और आपकी बिट डेप्थ, ये तीन चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। पहले हम सबसे पहले अपनी फाइल टाइप को देखते हैं, हमारा फाइल टाइप क्या है अभी, उसको सही सही से सेलेक्ट करेंगे जो हमारे लिए सूटेबल रहेगा। मैं क्या करूँगा, प्रेफरेंसेस, logic pro x प्रेफरेंसेस में जाके recording, यहाँ पे क्या था आपने देखा, ये आ गया हमारा कुछ। तो फाइल टाइप बेसिकली देखा जाए तो ऑडियो में ये हमारी फाइल टाइप होती है recording की, मीन जो यहाँ पे हमारी रिकॉर्ड होगी फाइल, वेव फाइल जो भी रिकॉर्ड होगी, जो मीन वेव्स में आती है यहाँ पे, वो किस में सेव होगी हमारी, किस में हम चाहते हैं, ए I double F में चाहते हैं, वेव में चाहते हैं या सी I F में चाहते हैं। ए I F की वेव बेसिकली फुल फॉर्म होती है हमारी audio interchange file format. Wave की मीन बेसिकली वेव फाइल में ही आती है वो, और सी ए एफ की होती है कोर ऑडियो फॉर्मेट। तो बेसिकली नॉर्मली लोग सब मीन मान ले बेस्ट ये रहेगा, वेव फाइल में हम सिलेक्ट कर लेंगे, तो ये हमारी वेव में हो गई है। इसके बाद हमारी जो बिट recording होती है, recording होती है वो हमारी ट्वेंटी फोर है। भाई ये हमारे लिए बेस्ट है ट्वेंटी फोर बिट, क्योंकि अगर मैं इसे अनचेक कर दूंगा तो आपके देखेंगे जो आपकी recording होगी वो डिफ़ॉल्ट सिक्सटीन बिट की होगी, वो थोड़ी कम उसकी होती है, मीन कम क्वालिटी की होती है, तो हम इसको ट्वेंटी फोर पर रखेंगे, हमारे लिए बेस्ट है ये। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे सैम्पल रेट। सैम्पल रेट जान देखने के लिए हम क्या करेंगे, फाइल पे जाएंगे, प्रोजेक्ट सेटिंग, recording, यहाँ पे आप खोल लेंगे। यहाँ पे जाने के बाद आप क्या करेंगे, ऑडियो पे जाएंगे तो आपका ये आ जाएगा। बेसिकली मैं क्या कर सकता हूँ, शॉर्टकट लेके मैं यहाँ से भी जा सकता हूँ। recording यहाँ मैं क्लिक करूँगा तो मेरा ओपन ये वाला पेज ही हो जाएगा जो मैंने अभी किया था। ये बेसिकली हमारे प्रोजेक्ट के लिए सेटिंग्स है सारी। तो मैं ऑडियो पे जाऊँगा, ऑडियो पे जाने के बाद आपका ये खुल जाएगा जर्नल में, चैनल स्ट्रिप में आपका ये कुछ है, जर्नल में जाएंगे आ जाएगा। तो सैम्पल रेट यहाँ लिखा है आपका, देखिए सैम्पल रेट बेसिकली हमको इतना ही लेना है क्योंकि हमारे लिए ये बेस्ट है। इसमें थोड़ा और आपका हाई हो जाएगा, फोर्टी एट किलो हर्ट्ज़ या एट्टी एट नाइन्टी एट, तो ये मीन बेसिकली हमें फोर्टी फोर पे ही रखना है, हमारे लिए बेस्ट यही रहेगा। ये फॉर्मेट ये हो गया सराउंड फॉर्मेट, पैन लेन, इसको हम ऐसे छोड़ देंगे। ये हमारी सेटिंग हो चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, तो देखेंगे आप ये हमने सेटिंग कर ली है। तो अब देखेंगे अब कि जो आप गिटार देख रहे हैं, हमारा गिटार, मैं चाहूँ तो मैं ऐसे कुछ और भी चूज़ कर सकता हूँ इनमें से। ये हमारा clear beat, electronic guitar and bass, clean guitar, इसमें हमारा ब्रेट एंड क्लीन, इसमें मैं कोई और भी चूज़ कर सकता हूँ, डायना, कुछ भी। मैं फ़िलहाल अभी क्लीन रूम, क्लीन स्टूडियो इस पर छोड़ देता हूँ, हमारे ब्रेट एंड क्लीन पे ही छोड़ देता हूँ। तो इसकी कुछ हमारी ये हमारे चैनल पे कुछ इसके पैचेस आ गए हैं कि ये इसमें नॉइज़ गेट लगा है, ये सब अलग अलग प्लगइन्स इसमें लगी हुई हैं। ये हमारी इसकी इको हो गई। अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे मीन हम रिकॉर्डिंग करते हैं जब, तो हमारी रिकॉर्डिंग जो होती है अभी मीन मान लीजिए हमने कोई एक्सटर्नल गिटार लगाया हुआ है, या फिर हमने मीन माइक कोई माइक है हमारे पास, माइक से मीन हमारा अकोस्टिक गिटार प्ले कर रहे हैं, तो वो क्या होता है बेसिकली हमारे एक बीच में इंटरफेस होता है, जिसके बारे में हम पहले बात पीछे अपनी स्टार्टिंग वाली वीडियोस में बात कर चुके हैं। अगर मेरी वो वीडियोस आपने नहीं देखी तो उसको देख लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि इंटरफेस के बारे में क्या होता है वो क्या नहीं होता है। इंटरफेस बेसिकली जो मीन इसमें भी अलग अलग चैनल्स का आता है, दो चैनल का आता है और मल्टीपल चैनल्स का आता है। इसमें क्या करते हैं हम अपनी मेन गिटार होगा, एक्सटर्नल गिटार होता है हमारा जो बेस होता है, उसको हम इंटरफेस में कनेक्ट कर देंगे, तो वो हमारी आपके लॉजिक में शो होने लगेगा, उसकी वेव्स फाइल वगैरह सिग्नल जो होंगे उसके हमारे अंदर गिटार के इसमें लॉजिक में आने लगेंगे मेन विंडो में। ऐसे ही माइक का है, माइक को भी हम इंटरफेस में लगाते हैं पहले, फिर उसकी भी जो सिग्नल्स हैं उसके वो अंदर तक आते हैं। अब उसके सिग्नल जो अंदर तक आते हैं उसमें आपको एक चीज़ बता देता हूँ पहले। तो आप मैंने देखा, मैंने खोला, मैं आ गया logic pro x, प्रेफरेंसेस और आपका ऑडियो, तो हमारा ये खुल गया। इसमें आप एक चीज़ देखेंगे आईएसओ बफर साइज़ और हमारी लेटेंसी, ये होती है हमारी लेटेंसी। तो इसमें आप जैसे कभी भी आप रिकॉर्ड करते हैं फाइल को, हमारी फाइल को मैं सैम, किस सैंपल रेट पर रिकॉर्ड करूँगा, 128 पे करूँगा। मीन बेसिकली अगर मैं इसे हाई करूँगा तो हाई का बेसिकली मीन यूज़ होता है कि हमारे यहाँ पे बहुत सारे ट्रैक्स डले हुए हैं, तो उसके लिए हमारा इसको हमें बढ़ाना पड़ता है, तो जिससे हमारा आराम से यूज़ हो पाए। तो बेसिकली इनमें क्या होता है, इसमें होती है लेटेंसी। लेटेंसी का बेसिकली जितना मैं इसको बढ़ाऊँगा, देखेंगे आप अभी हमारी लेटेंसी कितनी है, ninety six point six M S की। मैं इसको अगर 256 करता हूँ तो देखेंगे one zero one point nine M S की हो गई है। और उसको मैं हाई कर देता हूँ फुल 124 कर देता हूँ, 1024 कर देता हूँ, तो आपके देखेंगे।
थर्टी थर्टी थ्री वो sorry one thirty three one thirty three point nine M S की हो गई है। तो mean latency milli second basically milli second बोलते हैं ना। तो इसकी हमारी मीन इसका मतलब है कि हम जैसे recording कर रहे हैं यहाँ से, तो हमारे जो सिग्नल होंगे इंटरफेस के थ्रू फिर हमारे अंदर जाएंगे, उसके बाद हमारे जो मेन विंडो में सिग्नल आएंगे वो इतने मिली सेकेंड बाद जाएंगे। और यहाँ लिखा है आउटपुट जो होगा फिर हमारा मीन अंदर आने के बाद फिर उसको आउटपुट हमारे मॉनिटर से बाहर आएगा, तो वो इस इतनी देर बाद आएगा, तो उसे बोलते हैं लेटेंसी, मतलब जितना वो देर बाद हमारा रिएक्ट करेगा। जैसे मैं गिटार बजाया तो उसके कुछ देर बाद वो हमें सुनाई दिया, तो उसे बोलते हैं हम लेटेंसी बेसिकली। तो अभी हम 128 पर रखेंगे, बेसिकली हमारे लिए यही सबसे अच्छा है लेटेंसी के लिए, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा ट्रैक नहीं है अभी। लेटेंसी ये ये रखेंगे तो बेसिकली आपकी ये लेटेंसी भी कम होगी, तो आपको इतना ही रखना चाहिए मेरे हिसाब से। तो तो हमने इसे रख लिया और हमारी लेटेंसी आप देखेंगे अभी बहुत कम है। हम एक चीज़ और कर सकते हैं, मैं क्या करूँगा, विंडो में जाऊँगा। विंडो में जाने के बाद आप देखेंगे ओपन ट्रांसपोर्ट फ्लोट, इसे ऑन कर दूँगा तो देखेंगे हमारा एक नया यहाँ पे बन के आ गया है बेसिकली। तो इससे क्या होगा, हम देख पाएंगे मीन जैसे मान लीजिए मैंने अब इतने पे तो कर दिया मैंने 128 पे। 128 पे क्या होता है, हम जैसे प्ले करते हैं थोड़ी बहुत इको आती है हमारे उसमें साउंड में। तो मैं इसे अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे, मैं इसे क्या करूँगा, एक मेरा एनेबल नहीं है उसको मैं एनेबल कर लूँगा, कस्टमाइज़ करूँगा। उसके बाद आप देखेंगे लो लेटेंसी मोड, इसको मैं ऑन कर देता हूँ। तो देखेंगे आप एक सिग्नल यहाँ पे वो आ गया साइन। अगर मैं इसको करूँगा तो मैं अगर गिटार वगैरह कुछ भी प्ले करता हूँ तो मेरे उसमें ईको वगैरह नहीं आएगा। बट बेसिकली हमारे मीन recording वकॉर्डिंग हम जब करते हैं तो उसके लिए हमें इसे बंद ही रखना होता है, तो इसको हम बंद ही कर देंगे। मैं सिर्फ आपको बता रहा था कि हम ऐसे लेटेंसी मोड को थोड़ा कम कर सकते हैं, बट अगर हम recording वगैरह कर रहे हैं तो हमें इसको बंद ही रखना पड़ेगा। ओके, तो हमने सारी सेटिंग कर ली है। अब मैं आपको बताता हूँ, मीन मैं बेसिकली कोई मेरा बेस गिटार नहीं बजाऊंगा, मीन कनेक्ट करके डायरेक्ट मैं मेरा एक माइक के थ्रू एकॉस्टिक गिटार को प्ले करूँगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि हम लाइव recording कैसे करते हैं अपनी ऑडियो फाइल्स को। तो ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, आप देखिएगा। तो आपने देखा हमने कैसे recording की, मैं आपको दोबारा सुना देता हूँ एक बार।
तो मैंने अभी इसको कोई बीट वगैरह पे नहीं प्ले किया, जस्ट आपको बताया है कि हमने रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं, अपनी सेटिंग करके सब कुछ करके हम रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं। बट मैं इसमें एक चीज़ और देखते हैं हम, सपोज़ मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ तो देखते हैं क्या हमारा चेंज होता है ये। तो आपने देखा इसमें कैसे डायरेक्टर डायरेक्टर में कैसे पैनिंग हो रही थी हमारी। अगर आप हेड हेडफोन अगर आपने लगाए होंगे तो आपको पता चलेगा हमारे दोनों कानों में बार बार इधर साउंड इधर उधर हो रही थी, पैनिंग, उसे पैनिंग बोलते हैं, पैन हो रहा, पैनिंग हो रही थी इधर उधर कानों में। तो ऐसे हम रिकॉर्डिंग करते हैं। एक बार आप अगर आपके पास गिटार है, माइक है, इंटरफेस है, अगर आप स्टूडियो, आपके पास थोड़ा होम स्टूडियो भी है तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं इसको। बेसिकली आप ज़रूरी नहीं है आप गिटार लगाओ, आप माइक में थोड़ा बहुत गा के या कुछ भी मीन गा के थोड़ा बहुत पता करके कुछ देख सकते हैं कि हम कैसे रिकॉर्ड कर रहे हैं। बट बट इस पर नहीं, हम उस समय ऑडियो सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम गिटार और बेस नहीं प्ले कर रहे थे। उस समय ऑडियो सेलेक्ट करेंगे तब आप रिकॉर्ड करेंगे। अभी हमने गिटार या बेस हम कुछ भी प्ले कर रहे थे तो हमने इसलिए इसको यूज़ किया। बाकी हमने स्टार्टिंग वाली वीडियोस में बताया है कि हम अलग अलग तरह के इनके बारे में हमने बताया, ट्रैक्स के बारे में क्या क्या होता है सबके बारे में, तो आप वो वीडियोस भी देखिए। मेरा स्टार्टिंग से आप कोर्स देखेंगे पूरा तो आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।